नमस्ते, मेरा नाम है दक्षनेगी और आज की एक्टिविटी का नाम है पैतरन पचाना ओके, तो आज हम अनोखी एक्टिविटी करेंगे, देखो ये रखे हमने दो चने और ये रखे हमने दो मटर तो अब आपको पता है, इसके बाद हम क्या करेंगे, क्या रखेंगे चने येस तो इसके बाद क्या रखेंगे हम दो चने, और इसके बाद हम क्या रखेंगे मटर तो रखो, दो मटर रखो दो मटर नीचे की लाइन में हमने क्या करना है देखो जरा क्या करना हैं й तो सेम टू सेम करना कर के दिखाओ पराबर रखो है यह तो चने के साथ हम ने क्या रखना चने के साथ चना मटर के नीचे मटर चने के साथ मिक्स नी करना उसको जैसे चने के नीचे चना कहां पे है सेम ऐससी रखना है कि क्या जैसा यह एतनी दुरी पर आँ तह गो भी दूरी पर रखंगे न हम इस लाइन की ऐसे और उपर भी मैच हो छोड़ा से दूर तो हमने क्या सीका पैटरन बनाना पैटरन पहले हमने क्या रखे दो चाने फिर दो मातर फिर फिर क्या रखे हमने चने के साथ चना मिला के एक पैटरन तयार करा फिर हमने मतर मिला के एक पैटरन तयार किया तो सेम हमने फिर चने का पैटरन तयार किया फिर मतर का पैटरन तयार किया तो हमने यह क्या बनाया एक पैटरन और इसमें हमें पता भी लगा कि कौन सी चीज के बाद कौन सी चीज जाएगी तो अच्छी लगी आपको एक्टिविटी मज़ा आया आपको तो ऐसे आपको कोई होर समान जैसे हम रखेंगे एक प्याज, एक टमाटर जैसे हमने पहले रखें एक प्याज रखा, फिर एक टमाटर रखा फिर टमाटर के बाद हम क्या रखेंगे फिर एक प्याज और देखो जैसे हमने एक आलू रखा और एक टमाटर रखा तो फिर हम टमाटर के बाद एक और क्या रखेंगे आलू येस, तो ऐसे हम अपना पैटरन तयार करते हैं, तो मलब ऐसे हमें पता भी लगता है कि आलू के बाद क्या आएगा, ये टमाटर से पहले क्या आएगा, है ना, तो ऐसे चने के बाद हमारे क्या आएगे, मटर के बाद क्या आएगा, ऐसे हमें पता लगता है, तो कैसी लगी अक्टिविटी? अच्छी. मज़ा आया अक्टिविटी करते समय? अजी. थैंक यू.